नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। हेलो गाइस, मैं हूं Prathamesh Admane. तो इंडिया में ज़्यादातर लोग फुल साइज एसयूवी सेगमेंट ज़्यादा पसंद करते हैं और आज के इस वीडियो में हम ऐसे गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं जिसने सेडान मार्केट को फिर से जिंदा किया है। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं VW की प्रीमियम सेडान। कुछ साल पहले होंडा सिटी अपने सेगमेंट की क्वीन हुआ करती थी, लेकिन दो साल पहले मार्केट में एंट्री हुई अनादर क्वीन की, जिसमें हमें होंडा सिटी से ज़्यादा फीचर्स, प्रीमियमनेस मिलती थी और इस गाड़ी ने होंडा सिटी के सेल्स को चुरा लिया। चुरा लिया है तुमने जो होंडा सिटी के सेल्स को। और जो थी स्कोडा की स्लेविया और VW की वर्टस, और स्पेशली हम virtus के बारे में बात करने वाले हैं जो कि एक जर्मन ब्रांड है। Volkswagen virtus ने ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार रेटेड स्कोर किया है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। अगर हम बात करें इंजन की तो हमें इसमें दो ऑप्शन मिलते हैं, वन लीटर TSI engine और 1.5 litre TSI Evo engine with active cylinder technology. और वन लीटर में हमें सिक्स स्पीड मैनुअल और six speed automatic gearbox मिल जाते हैं ट्रांसमिशन, और 1.5 लीटर में हमें seven speed DSG transmission gearbox मिल जाता है। One litre TSI engine powerful होने के साथ ही हमें मैक्सिमम फ्यूल एफिशिएंसी निकाल के देता है और VW अपने ड्राइविंग डायनेमिक्स के लिए ही जाना जाता है। और जिनका मन वन लीटर से भी नहीं भरता उनके लिए 1.5 litre legendary TSI engine with sporty GT badge के साथ हमें मिलता है, जिसमें हमें seven speed DSG transmission gearbox मिलता है। और इतना पावरफुल इंजन होने के बाद भी ये इंजन हमें 18 टू 19 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल एफिशिएंसी निकाल के देता है। वन लीटर में हमें 178 एनएम का टॉर्क मिलता है और 1.5 में हमें 250 एनएम का टॉर्क मिलता है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। तो दोस्तों अगर हम बात करें वेरिएंट के बारे में तो इस कार में हमें टोटल छः वेरिएंट देखने को मिलते हैं। सबसे पहले हमें देखने को मिलता है कंफर्ट लाइन वेरिएंट, जो कि one litre TSI manual transmission के साथ। उसके साथ ही जो सेकंड वेरिएंट है वो है highline one litre TSI manual transmission, जिस और हमारा थर्ड वेरिएंट है वो है हाईलाइन। फोर्थ वेरिएंट की बात करें जो, जो हमें टॉप लाइन वेरिएंट मिलता है one litre TSI manual, fifth top line one litre TSI automatic, और हमारा जो आखिरी वेरिएंट है वो है GT प्लस, जिसमें हमें 1.5 litre TSI DSG gearbox मिलता है गाइस। और vwvirtus की जो स्टार्टिंग प्राइस है, मतलब जो सबसे कंफर्ट लाइन जो वेरिएंट है ना, उसकी जो प्राइस है वो ग्यारह लाख सैंतालीस हज़ार रुपये से स्टार्टिंग है एक्स शोरूम। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें लाइट्स के बारे में तो हमें यहाँ पे कंप्लीट एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। इंडिकेटर भी भाई एलईडी दिए गए हैं और सिंगल प्रोजेक्टर मिलता है, जिस और सिंगल प्रोजेक्टर ही लो और हाई भी हम उसे कर सकते हैं। और एलईडी वो भी एलईडी दिए गए हैं, एलईडी डीआरएल हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। और फ्रंट में हमें ग्लॉसी ब्लैक डिजाइन देखने को मिलती है। फिट एंड फिनिशिंग भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया दी गई है इस गाड़ी में हमें, मतलब अच्छी है यार, बहुत अच्छी है, स्लिम, आह गजब। अगर हम बात करें साइड प्रोफाइल के बारे में तो भाई हमें ये गाड़ी बहुत लंबी देखने को मिलती है और इस गाड़ी की वजह से इस गाड़ी से हमें एक वीआईपी फीलिंग आती है। अगर हम इससे बैठ में इसमें बैठ के जाते हैं तो आ हा हा ऐसा लगता है कि इसमें बैठे हैं यार, क्योंकि गाड़ी ये बहुत लंबी है और फिट एंड फिनिशिंग अच्छी होने के कारण ये मतलब ये बहुत Premium गाड़ी हमें फील होती है। और हमें इसमें one seventy seventy nine M M का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। हम किसी एसयूवी के बारे में बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं सेडान के बारे में। मतलब ये यही कारण है कि ये हमें इतनी ज़्यादा इंडिया में लोग सेडान को पसंद करते हैं। मतलब भाई 179 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मतलब बढ़िया है सेडान के लिए, ठीक है। और अगर हम बात और two fifty five R sixteen की हमें यहाँ पे प्रोफाइल देखने को मिल जाती है और अलॉय भी हमें अच्छे दिए गए हैं यहाँ पे, कोई ऐसे ब्लेड जैसे यहाँ पे दिए गए अच्छे मतलब यार ठीक है। 45 लीटर का हमें tank, 45 litre petrol tank capacity हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। रियर में हमें एलईडी सेटअप दिया गया है, रियर में भी इंडिकेटर भी हमें उसमें ही दिए मिले, मिलते हैं। Rear parking rear parking sensor, Virtus की बैजिंग, टीएसआई की बैजिंग और वीडब्ल्यू का लोगो हमें पीछे देखने को मिलता है विथ डिफॉगर। vw virtus का जो बेस वेरिएंट है कंफर्ट लाइन, उसकी जो ऑन रोड हमें प्राइस मिल जाती है लगभग तेरह लाख साठ हज़ार के करीब हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है और स्टेट टू स्टेट भी वेरी करता है। अगर हम बात करें इंटीरियर की तो भाई साहब आहा हा इंटीरियर बहुत ज़्यादा Premium हमें फील देता है। चारों पावर विंडोज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, ऑटो अप डाउन का ऑप्शन भी यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, सेंटर लॉक लीवर यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है और एट स्पीकर सिस्टम यहाँ पे हमें मिलती है। फ्रंट वेंटिलेशन सीट्स यहाँ पे देखने को मिलती है, engine start stop button, total छः एयरबैग्स मिलते हैं, dual tone horn plus tilt telescopic steering, eight inch digital cluster और भाई क्रूज कंट्रोल भी इसमें हमें आता है, हमें मिल जाता है। वायरलेस मोबाइल चार्जिंग देखने को मिलती है, Android Auto plus Apple CarPlay जैसे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। Climate control, real rear side three headrest हमें यहाँ पे मिलते हैं। 25 सेंटीमीटर की बड़ी स्क्रीन यहाँ पे देखने को मिलती है। Traction control, two S B C type port, request sensor मिल जाता है और 521 लीटर का बूट स्पेस हमें देखने को मिलता है। तो ये हमें मैंने बताया आपको फीचर्स। लेकिन और एक्सटीरियर की अगर बात करें तो मैं आपको ये आपके सामने यहाँ पे दिखा देता हूँ। Length, width, height, wheel base, front rear track, ground clearance, ground clear, boot space सभी यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। तो अगर हम बात करें इस प्राइस पॉइंट के रेंज में तो इसमें काफ़ी गाड़ियाँ आती है, होंडा सिटी आती है, वरना भी आती है। तो गाइस ये आप पर डिपेंड करता है, किसी को वरना के लुक अच्छे लगेंगे, किसी को होंडा सिटी के अच्छे लगेंगे और किसी को vwvirtus के ड्राइविंग डायनामिक्स अच्छे लगेंगे। अगर आप रीसेल को सोच के गाड़ी लेते हैं तो ये वी डब्ल्यू आपके लिए नहीं है। अगर आपको फुल मज़ा लेना है ड्राइविंग का तो ये वी डब्ल्यू आप डेफिनेटली ले सकते हैं। अगर आपको रीसेल चाहिए, रीसेल भी अच्छी चाहिए तो आप वरना यार होंडा सिटी की तरफ जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप यहाँ तक आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।